आज़ादी के एक साल बाद 24 फरवरी 1948 को कर्नाटक के मैसूर में जयललिता का जन्म हुआ। उनका जन्म अय्यर परिवार में हुआ था। उनके दादा तत्कालीन मैसूर राज्य के एक सर्जन थे। उनका नाम पहले कोमावली रखा गया और जब वे एक साल की हुई तब उन्हें जयललिता नाम दिया गया। उनकी माँ उन्हें प्यार से अम्मो बुलाती थी। महज दो साल की उम्र में ही जयललिता के पिता जयराम गुजर गए। पिता की मृत्यु के बाद जयललिता माँ वेदावली के साथ बेंगलोर अपने नाना के घर चली गईं। वेदावली की छोटी बहन यानी कि जयललिता की मौसी को फिल्मों में काम करने का अवसर मिल गया। इसी तरह वेदावली ने भी tamil cinema में काम करना शुरू कर दिया और वह तमिलनाडु चली गईं और अपना नाम संध्या रख लिया। जयललिता की शुरुआती पढ़ाई बिशप कॉटन स्कूल से हुई। फिर जब जयललिता 10 साल की हुई तो वह भी तमिलनाडु अपनी माँ के पास चली गईं, जहां उन्होंने अपनी पढ़ाई सेक्रेड हार्ट नामक स्कूल से जारी रखी। जयललिता पढ़ाई में बहुत अच्छी थी। उन्होंने टेंथ में तमिलनाडु में सेकंड रैंक हासिल किया था और पढ़ाई के दौरान ही उन्होंने 1961 में 13 साल की उम्र में पहली बार अंग्रेजी फिल्म एपिसल में एक बाल कलाकार के तौर पर काम किया था। उन्होंने अपनी कॉलेज की पढ़ाई स्टेला मैरिस कॉलेज से पूरी की। जयललिता छह भाषा बोल सकती थी, जिनमें तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, hindi, मलयालम और इंग्लिश शामिल थी। यही नहीं, उन्हें कई डांस फॉर्म्स भी आते थे, जैसे भरतनाट्यम, कथक, कुचिपुड़ी और और भी। मात्र पंद्रह साल की आयु में वह कन्नड़ फिल्मों में मुख्य अभिनेत्री की भूमिकाएं करने लगी। कन्नड़ भाषा में उनकी पहली फिल्म चिन्नाड़ा गोम्बे है, जो 1963 में प्रदर्शित हुई। जयललिता ने tamil cinema में अपना डेब्यू वेनिरादई फिल्म से किया। उसके बाद उन्होंने लगभग 140 फिल्मों में काम किया। तमिल के अलावा तेलुगु, कन्नड़, अंग्रेजी और hindi फिल्मों में भी काम किया। सिनेमा के पर्दे पर एमजीआर के साथ उनकी जोड़ी काफ़ी सफल रही थी और दर्शकों ने भी इस जोड़ी को बेहद पसंद किया था। 1968 में उन्होंने hindi फिल्म इज्जत में भी काम किया, जिसमें धर्मेंद्र मुख्य अभिनेता थे। उनकी आखिरी फिल्म थी नदियाई ठेडी वंधा कदम, जिसके बाद उन्होंने राजनीति से जुड़ने का फैसला किया था। जयललिता 1980 तक लगातार tamil cinema पर राज करती रहीं। फिर उन्होंने AIADMK पार्टी ज्वाइन की, जो असल में एमजीआर की ही पार्टी थी। एमजीआर ने जयललिता को पार्टी की प्रोपेगेंडा सेक्रेटरी बनाया। चार साल बाद 1984 में उन्हें राज्यसभा के लिए भी नामांकित किया गया। 5 अक्टूबर 1984 को एमजीआर की तबीयत खराब हो गई, जिसके बाद वे कभी बोल नहीं सके।
एमजीआर ने बिना बोले तीन सालों तक सरकार चलाई और फिर 1987 में एमजीआर का निधन हो गया। जयललिता इस हादसे के बाद बहुत दुखी हो गई और कहा जाता है कि इसके बाद जयललिता ने अपना लिबास भी बदल दिया। वह सिंपल प्लेन साड़ी पहनने लगी थी। इसके बाद एमजीआर की पत्नी जानकी रामचंद्रन को सीएम बना दिया गया और अब एआईडीएमके दो हिस्सों में बट गया। एक गुट जयललिता को समर्थन दे रहा था तो दूसरा जानकी रामचंद्रन को। 1988 में पार्टी को भारतीय संविधान की धारा तीन सौ छप्पन के तहत निष्कासित कर दिया गया। 1989 में एआईडीएमके फिर से संगठित हो गया और जयललिता को पार्टी का प्रमुख बनाया गया। 1991 में जयललिता ने कांग्रेस के साथ गठबंधन कर लिया और फिर वे सीएम भी बन गई। जयललिता के पॉलिटिकल करियर में कई परेशानियां आईं, जिसमें वे जेल भी गईं। उन पर कई इल्ज़ाम भी लगाए गए थे। इसके बावजूद जयललिता छह बार सीएम की कुर्सी पर बैठी और तमिलनाडु के लोगों के दिलों पर राज किया और वह ammo se amma बन गई। और फिर 5 दिसंबर 2016 में जयललिता का निधन हो गया।